एएवान न्यूस एंडिया हर खबर सच्छाई के साथ एपर मतव्स माते कीजिनदाबारा마र। यसा जक्राएपाइए और सबस्कोर्ण करए शयनदाबार. एस लुम्स आतना इसके साथ यिह ईऽट आतना ड्यक्तुक्राएवोर. डूक न्यूट हेशन शयन गौराएवढ। जिन्दाबाद। परवार होता जा रहा है अब हम उन्से बदलने ने सभी बबालोग ने जो बदलने ने छोड़ने जावकर करते हैं अगर आपकी कोई धटना जटी तो हम भी पिटाई करवादेनों मुक्तमा देखा जाए जिता जाए बंदों च्या कोई लोग पेशिए तो इसलिए ये तीन चार लोगों को फुलिस स कि अधिए अधिए जानना चाहेंगे किन मागों के लेके आपने जा पर साथ हो कहीं मांगे थी नवाग बंद पैसील में समाजवादी पार्टी के जुमेदार साथियों के साथ माननी है मंत्री अगवा सरंजी के साथ आज हम लोगों ने सब्सक्राइब को माहमईम राजिपाल के लिए ग्यापन दिया है उसमें कई मांगे हैं भारती अन्ता पार्टी के लोग नौजबानों को विरोजगारों को बुज़र्गों को परिसान करने का काम कर रहे हैं पत्रकारों के साथ मार्पीट कर रहे हैं ऐसे कई मुद्धे थे उन पे साथ का ध्यान आकर सिथ कराया हम लोगों ने अब गुंड़ई चरम पे हैं पुलिस के अधिकारी हों करमचारी हों पत्रकार हों तो यह तो गुंड़े हैं किसी के साथ कुछ भी कर सकते हैं इसी तरीके से इनने पत्रकार को मारने का काम किया मुकदमा सिर्फ 313-504-506 में लिखा गया है मुझे लगता है कान का परदा भी फटा होगा अभी तक इनके कान से आवाज नहीं आ रही है अगर इनकी डाक्ट्री कान के परते की हो तो इसमें मुझे लगता है 326 बढ़ेगी फिर इनकी बेल हाई कोट से नहीं होगी लोग तंत्र का चौथा इस्थंप है हम लोग उसको सुरक्षित नहीं रखेंगे तो किस तरीके से वो निर्वीक होके नियायपूर बात जनता की सब के सामने रख पाएंगे इस सरकार में भरती जनता पर्टी की ना कोई नियम है ना कानून है ना कोई देखतियों के अंदर अनुशाशन है और इसी लिए घटना कुछ थी पैसे की उगाई की एक थ्री वीलर वाले से पैसे उगा रहे तो उसने मना किया तो उसे मारना शुरू कर दिया और लविंज यहाद का नाम ले दिया पत्रकार होने के नाते उनने फोटो कहांचा तो पत्रकार की भी पिटाई कर दियो उसका कैमरा भी तोड़के फेकना चाहाया सारे कप्ले पहड़ दिये और हमने आज जो ग्यापन दिया है उसमें एक पॉइंट ये भी है कि अगर इस सारे लोगों के कि इन विवस्ताओं को सही किया जाए और अगर सही नहीं हुए तो भारतिय जंता पार्टी के खिलाप इस सरकार के खिलाफ समझवादी पार्टी आंदूलन करेगी जिस तरह से पत्रकार के साथ जो घटला घटी एक तरह से साजिस है क्या नहीं ये बहुत लोगतंत्र में अगर पत्रकार तक हतम हो जाएगी पत्रकार लोगों को अपमानित किया जाएगा पत्रकार लोगों के साथ बहुत खराब हरकते की जाएगी मारफीट की जाएगी तो पद एक लोगतंत्र का एक पाया ढह जाएगा और जो इमानदारी जो पिरदर्शित करत हम बात पत्रकार की नहीं है हम हर उस जुल्म के खिलाफ हैं जिसके साथ होगा चाहे वो पत्रकार के खिलाफ हो नौजवान के खिलाफ हो किशान के खिलाफ हो जिसके खिलाफ होगा समाजबादी पार्टी उसके साथ खड़ी होगा